आपके अपने चैनल Study For All को सब्सक्राइब कीजिए, साइड में बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको सभी वीडियो मिल सकेंगे।
एंड welcome to all. मैं Study For All से शानू जायसवाल आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। प्रीवियस के लेक्चर आपको बहुत पसंद आया होगा और माफ़ी चाहता हूँ दो से तीन दिनों में मेरे वीडियोस नहीं आ पा रहे थे, कुछ प्रॉब्लम्स थे तो। और आप मेरा प्रीवियस के लेक्चर अगर नहीं देखे होंगे तो मेरे चैनल पे जाके वीडियोस पे जब क्लिक करेंगे, होम आता है, साइड में बगल में वीडियोस आता है, जब उस पर क्लिक करेंगे तो सारा आपको वीडियो मिल जाएगा। अगर आपको क्लियर नहीं हो रहा है मेरे वीडियोस तो जब वीडियो आते हैं उस पर तीन बिंदी होती है, थ्री डॉट्स होते हैं राइट साइड में, उस पर वीडियो चल रहे होते हैं तो उस पर थ्री डॉट्स होते हैं, उस पर जब क्लिक करेंगे तो क्वालिटी पे ऑप्शन आता है, क्वालिटी बढ़ा के सात सौ बीस या चार सौ अस्सी कर लेंगे तो बिल्कुल आपको वीडियो क्लियर आएगी। तो ज़्यादा देर न लेते हुए मैं शुरू करने वाला हूँ। आपके सामने टॉपिक लिखा ही है मिल्क, जो कि दूध जिसे हिंदी में बोलते हैं, आपको पता ही है। आप बहुत लोग इसे पढ़ाते तो हैं, थोड़ा बस पढ़ाते हैं, बस थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा सा नॉलेज बता देते हैं, जबकि मिल्क एक बहुत ही बड़ा अहमियत रखता है, बहुत ही बड़ा ये एक वेट वेटेज है इसका। हमेशा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इससे कहीं ना कहीं क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अब क्वेश्चन यहाँ तक नहीं सीमित है कि दूध में किसके कारण, दूध का किस शर्करा के कारण मीठापन होता है या इसकी मापन किसे करते हैं, इसकी शुद्धता का मापन किसे किया जाता है। अब ये क्वेश्चन नहीं, अब ये ब्रॉड ले लिया है क्योंकि दूध की वैल्यू भी बहुत है, आप जानते ही हैं। अब ज़्यादा दिन न लेते हुए मैं शुरू करने वाला हूँ आपके सामने। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल के सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन यानी घंटी दबाना ना भूलें। जैसे घंटी बजेगा वैसे जब भी मेरा वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाएगा। तो ज़्यादा देर नहीं लेते शुरू करता हूँ। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है, बहुत ही नॉलेज मिलेगा, बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो आपके लिए। आर आगामी होने वाले परीक्षाओं जैसे R R B, N T P C, F C I, जितने भी एग्जाम्स होने वाले, U P triple S C के जितने मंडी परिषद, सभी एग्जाम्स या वन डे एग्जाम्स या टू डे जो भी एग्जाम्स होते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो देखिएगा, दूध जैसे मिल्क बोलते हैं, पहला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा आपसे। पहला क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा भैया? तो पहला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा दूध का रंग कैसा होता है। तो दूध का अगर पूछा जाएगा रंग कैसा होता है तो आप जानते हैं सभी लोग दूध का रंग सफ़ेद। तो दूध का रंग जो सफ़ेद होता है, क्वेश्चन पूछे किस प्रोटीन के कारण होता है भैया? तो ये दूध का रंग जो सफ़ेद है तो एक प्रोटीन पाई जाती है जिस प्रोटीन का नाम है केसीन प्रोटीन। तो किस प्रोटीन के कारण दूध का रंग सफ़ेद होता है? तो एक प्रोटीन पाई जाती है जिसका नाम क्या होता है? केसीन प्रोटीन। तो इतना समझ में आ रहा होगा आपको। अब अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा दूध में ये केसीन प्रोटीन, केसीन प्रोटीन की प्रतिशतता कितनी पाई जाती है, तो ये लगभग अस्सी परसेंट से अस्सी परसेंट से लेकर ये पचासी परसेंट के बीच में ये पाई जाती है। तो दूध में केसिन प्रोटीन कितनी परसेंट में पाई जाती है? तो 80 परसेंट से लेकर पचासी प्रतिशत तक, यानी 85 परसेंट तक ये पाई जाती है केसिन प्रोटीन। और इसी कारण, इस इस केसिन प्रोटीन के कारण ही दूध का रंग कैसा होता है? सफ़ेद होता है। तो उम्मीद करता हूँ पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा, तो इसे आप जान भी पाए, नॉलेज भी हुई। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आपका बनता है, जो कि ये है। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा केसिन प्रोटीन, क्वेश्चन पूछा जाएगा केसिन प्रोटीन। केसिन प्रोटीन कैसी प्रोटीन है? तो पहला क्वेश्चन ये बनेगा कि केसिन प्रोटीन कैसी प्रोटीन है, तो ये फास्फो प्रोटीन है। कैसा प्रोटीन है भैया? तो ये कैसी प्रोटीन है? फास्फो प्रोटीन है। फास्फो प्रोटीन का अर्थ है मतलब, देखिएगा ध्यान से, फास्फो प्रोटीन दो भाग से डिवाइड है, एक का मतलब है फास्फो, एक का मतलब प्रोटीन। फास्फो का मतलब है फास्फोरस, यानी इसमें क्या पाया जाता है भैया? तो इसमें क्या पाया जाता है? फास्फोरस पाया जाता है। अब आपको पता ही होगा, और है क्या ये फास्फो प्रोटीन, यानी फास्फोरस और प्रोटीन का ये कॉम्बिनेशन है। तो केसिन प्रोटीन क्या है? केसिन प्रोटीन एक फास्फो प्रोटीन है। फास्फो का अर्थ है फास्फो से निकल रहा है, पूरा नाम क्या है? फास्फोरस प्रोटीन है, यानी इस प्रोटीन में फास्फोरस की मात्रा पाई जाती है। अब फास्फोरस का काम सबको पता होता है, हमारे हड्डियों को, हमारे हड्डी को क्या करता है भैया? तो हड्डी को ये निर्माण फॉर्मेशन करता है, प्लस इसका काम क्या होता है? हड्डी को मजबूत करने का कार्य होता है। क्या कार्य होता है इसका? तो हड्डी का निर्माण करने के साथ साथ हड्डी को स्ट्रेंथ यानी मजबूत, मजबूती प्रदान करता है, स्ट्रांग बनाता है फास्फोरस। तो इसीलिए अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और पुटअप होगा, यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये एक इसकी एक और खासियत है, ये पूरे प्रकृति में नहीं पाई जाती है। इसके अलावा दूध के अलावा ये प्रकृति में, प्रकृति में नहीं पाई जाती है। तो ये एक क्वेश्चन और अराइज होगा, <clears throat> उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। नेक्स्ट, अब क्वेश्चन पूछेगा इसके अलावा कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, इसके अलावा प्रोटीन कौन सी पाई जाती है? तो दूध में केसिन प्रोटीन के अलावा कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? तो अगर बात की जाएगी इसके अलावा कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, तो आपका आंसर क्या बनेगा? इसके अलावा आपने सुना होगा एल्ब्यूमिन प्रोटीन का नाम सुना होगा। तो इसके अलावा कौन सी प्रोटीन पाई जाती है भैया? एल्ब्यूमिन। और एक और प्रोटीन पाई जाती है जिसका नाम है ग्लोब्यूमिन। तो क्या नाम है भैया? एल्ब्यूमिन और ग्लोब्यूमिन। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा दूध में इसके अलावा कौन सी प्रोटीन, केसिन प्रोटीन के अलावा अन्य कौन सी प्रोटीन पाई जाती हैं? तो एल्ब्यूमिन या ग्लोब्यूमिन। या दे देगा निम्नलिखित में से दूध में पाई जाने वाली प्रोटीन है, तो एल्ब्यूमिन आएगा तो एल्ब्यूमिन पे टिक लगाएंगे, ग्लोब्यूमिन आएगा तो ग्लोब्यूमिन पे टिक लगाएंगे, अगर केसिन आएगा तो केसिन पे टिक लगाएंगे। तीनों आ गए ऑप्शन में। तो चौथा ऑप्शन आजकल आता है उपयुक्त सभी यानी ऑल ऑफ these. अब पूछा गया दूध का रंग सफ़ेद किस प्रोटीन के कारण होता है, तो किस प्रोटीन के कारण होता है भैया? केसिन प्रोटीन। यह प्रकृति में नहीं पाई जाती है, प्रकृति में भैया नहीं पाई जाती है। केसिन प्रोटीन कैसी प्रोटीन है? फास्फो प्रोटीन है। फास्फो प्रोटीन का मतलब फास्फो प्रोटीन से मिलकर बना हो, यानी फास्फो का मतलब होता है, फास्फो का अर्थ है फास्फोरस, यानी इसमें फास्फोरस पाई जाती है, यानी एक केसिन एक फास्फो फास्फोरस और प्रोटीन से मिला हुआ एक कॉम्बिनेशन है। अगर पूछेंगे फास्फोरस का वर्क क्या होता है, तो हमारे शरीर में ये हड्डी को मजबूत करने मजबूत करने के साथ साथ निर्माण यानी फॉर्मेशन करने में भी मदद करता है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा केसिन प्रोटीन कितने प्रतिशत में पाया जाता है दूध में, तो 80 से 85 प्रतिशत यानी 80 टू 85 परसेंट ये पाया जाता है। इसके अलावा अन्य प्रोटीन कौन सी पाई जाती है? इसके अलावा कौन सी प्रोटीन पाई जाती है भैया? तो इसके अलावा एल्ब्यूमिन और ग्लोब्यूमिन पाई जाती है। अब क्वेश्चन एक और अराइज होता है इससे कि एल्ब्यूमिन और कहाँ पाई जाती है, तो अंडे में पाई जाती है। तो एक क्वेश्चन और पूछा जाता है अंडे में पाई जाने वाले प्रोटीन का नाम क्या है भैया? तो अंडे में पाई जाने वाले प्रोटीन का नाम है एल्ब्यूमिन। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। यही कारण है कि आप अंडे जो होते हैं, जो शैम्पू होते हैं, क्या होते हैं भैया? शैम्पू होते हैं। ये कहाँ लगाए जाते हैं? सबको पता है, बाल में लगाए जाते हैं। जैसे बा, बाल में क्यों प्रयोग होते हैं अंडे? जानते होंगे शैम्पू में क्या प्रयोग होते हैं? अंडे प्रयोग होते हैं, पता ही होगा आपको। शैम्पू में मोस्टली जितने भी शैम्पू होते हैं उसमें अंडे प्रयोग होते हैं। अब अंडे क्यों प्रयोग होते हैं? क्योंकि उसमें कौन सी प्रोटीन पाई जाती है भैया? कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? एल्ब्यूमिन। जो एल्ब्यूमिन प्रोटीन बाल को बाल को बाल को मजबूती देने के साथ साथ मजबूती देने के साथ साथ बाल को शाइनिंग बनाता है, चमकदार भी बनाता है। क्या बनाता है भैया? शाइनिंग मतलब चमकदार बनाता है। स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के साथ साथ क्या करता है? ये शाइनिंग भी देता है। क्या? ये जो एल्ब्यूमिन नामक प्रोटीन है। इसीलिए बहुत लोग अंडा लगाते भी हैं, कच्चा लगा देते हैं, और अंडा इसीलिए बहुत लोग खाते हैं। बहुत लोग बोलते हुए पाते हैं कि अंड, अंडा खाओ, अंडा में प्रोटीन मिलेगा। तो कौन सा प्रोटीन मिलेगा भैया? तो अंडे में कौन सा प्रोटीन मिलेगा? एल्ब्यूमिन। पूछ लिया कौन सा प्रोटीन पाया जाता है। बहुत लोग अपना ज्ञान भी देते हैं कि अंडा खाओ, अंडा में प्रोटीन पाया जाता है, प्रोटीन मिलेगा तुम्हें। तो पूछो कौन सा प्रोटीन मिलेगा, तो आप समझ गए होंगे अंडे में पाए जाने वाले प्रोटीन कौन सी भैया? एल्ब्यूमिन। कहाँ और पाई जाती है? दूध में पाई जाती है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और अराइज होता है, दूध। दूध का अगर पूछा जाएगा पीएच मान, आपने सुना होगा पीएच में पढ़ाऊंगा आपको, अम्ल क्षार लवण जब पढ़ाऊंगा, पीएच मान कितना होता है भैया? तो इसका पीएच मान कितना होता है? सिक्स। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और होगा, अगर सिक्स होता है तो दूध सात, अगर किसी का, का पीएच मान अगर सात से क्या कम हो भैया तो क्या होगा? वो अम्लीय। तो दूध क्या है भैया? अम्लीय होता है। तो उम्मीद कर, करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। तो दूध का पीएच मान कितना होता है भैया? दूध का पीएच मान क्या होता है? छः होता है, और इसी कारण ये क्या है? एक अम्लीय है। अब इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, यहाँ मैं ले आ रहा हूँ, क्वेश्चन ये पूछा जाएगा आपसे, हम्म, देखिए क्वेश्चन में पूछा जाएगा दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है। ये तो सबको पता है, दूध की शुद्धता, इसका मतलब क्या है? दूध की शुद्धता, शुद्धता का मतलब कि उसमें मिलावटी, अगर कोई मिलावट कर रहा है तो उसमें एक यंत्र डालेंगे, एक मशीन। तो दूध की शुद्धता एक मापी जाती है, एक मापक यंत्र होता है, एक डिवाइस यानी एक मशीन होता है, यंत्र होता है, उससे दूध में जितनी मिलावट है यानी उसमें कितनी शुद्धता है या कितनी मिलावट है उससे पता चल, पता चल जाता है। उसका नाम क्या है भैया? तो उसका नाम है लैक्टोमीटर। क्या नाम है भैया? उसका नाम है क्या है? लैक्टोमीटर। अब आप समझ में आ रहा होगा। अब आप क्या अगर क्वेश्चन पूछा है क्या दूध में वसा पाई जाती है, वसा का मतलब फैट, फैट का मतलब जिससे चर्बी बनती है, इंसान मोटा भी हो जाता है, तो क्या दूध में यानी मिल्क में फैट पाया जाता है? बिल्कुल पाया जाता है। तो क्वेश्चन पूछेगा दुग्ध वसा में, दुग्ध वसा जिसे क्या बोल सकते हैं, दुग्ध वसा में, दुग्ध वसा यानी मिल्क फैट, मिल्क फैट। पहले जानिए कि कौन सी वसा पाई जाती है, दूध में पाई जाने वाली वसा कितनी होती है। दूध में पाई जाने वाली वसा का नाम क्या है भैया? तो दूध में पाई जाने वाली वसा का नाम क्या है? तो दूध में पाई जाने वाली वसा का नाम है ट्राइग्लिसराइड। क्या नाम है भैया? टाई ट्राइग्लिसराइड। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा दूध में पाई जाने वाली वसा का नाम क्या है? तो ट्राइग्लिसराइड, ट्राइग्लिसराइड क्या बोलेंगे भैया? ट्राइग्लिसराइड। इंग्लिश में भी लिख देता हूँ। तो दूध में कौन सी वसा पाई जाती है? ट्राइग्लिसराइड। अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि दुग्ध वसा में ट्राइग्लिसराइड कितना परसेंटेज में होता है, तो सोच लीजिएगा भैया ये 98% में ट्राइग्लिसराइड पाया जाता है। तो दुग्ध वसा में पहला क्वेश्चन, दूध में कौन सी वसा पाई जाती है? तो ट्राइग्लिसराइड पाया जाता है, ट्राइग्लिसराइड पाया जाता है। अगर पूछा जाएगा दुग्ध वसा में कितना ट्राइग्लिसराइड की परसेंटेज वैल्यू होती है, तो 98% होती है। कितना होता है भैया? 98% होता है। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो नया है, जो कि बहुत लोग जब नहीं पढ़ के आते हैं, इसमें लापरवाही कर देते हैं तो दिक्कत हो जाती है। अब क्वेश्चन पूछेगा दुग्ध में वसा, एक क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन पूछा गया था किस यंत्र के द्वारा दूध में वसा की मात्रा को ज्ञात करते हैं, किस यंत्र द्वारा, क्या भैया, किस यंत्र द्वारा, किस यंत्र द्वारा वसा की मात्रा दूध में पता की जाती है, पता की जाती है। तो बताइए, तो किस यंत्र द्वारा, मतलब किस यंत्र का मतलब, किस यंत्र का मतलब किस मशीन द्वारा एक, जैसे इलेक्ट्रोमीटर भी क्या है, इलेक्ट्रोमीटर भी क्या है, एक यंत्र है, यानी एक मशीन है। तो एक यंत्र और है जिसके द्वारा दूध में वसा की मात्रा किसमें भी है, दूध में कितना वसा है इसकी मात्रा तय की, तय की जाती है। तो उसका नाम है ब्यूटायरोमीटर। ये एक मशीन है, एक यंत्र है, ब्यूटायरोमीटर। क्या नाम है भैया? ब्यूटायरोमीटर नाम है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा। तो किस यंत्र द्वारा दूध में वसा की मात्रा का पता किया जाता है? तो ब्यूटायरोमीटर अगर मिल्क में डाल दिया जाएगा तो वो एग्जैक्ट जितना फैट होगा, जितना वसा होगा, दूध में जितना वसा होगा, फैट होगा, उसके द्वारा पता किया जा सकता है। इसका नाम क्या है? ब्यूटायरोमीटर। और दूध की शुद्धता अगर मापनी है तो किसके द्वारा? लैक्टोमीटर द्वारा पता किया जाता है। ये दोनों यंत्र हैं। इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। आप इसे एक बार इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर लिख लीजिएगा, तब तक मैं इसके बाद कंटिन्यू करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा टॉपिक। तो पहले एक बार रिवाइज कर देता हूँ। क्वेश्चन पूछा जाएगा, दूध का पीएच मान कितना होता है भैया? पीएच मान छः होता है, जिसके कारण ये क्या होता है? अम्लीय होता है। क्योंकि जिसका मान पीएच मान सात से कम होता है वो क्या होता है? वो अम्लीय होता है। पहला क्वेश्चन, दूध का रंग सफ़ेद किस प्रोटीन के कारण आते भी है? तो दूध का जो रंग सफ़ेद होता है वो किसके कारण आती है? केसिन प्रोटीन के कारण आती है। क्वेश्चन पूछेगा दूध में केसिन प्रोटीन कितने परसेंटेज में पाया जाता है? तो 80 से पचासी यानी 80 टू 85 परसेंट में पाया जाता है। पहला क्वेश्चन, जो केसिन प्रोटीन है सिर्फ ये कहाँ पाया जाता है? ये केसिन प्रोटीन सिर्फ दूध में पाया जाता है, जो दूध का रंग सफ़ेद करता है। बाकी ये प्रकृति में अवेलेबल नहीं होता है, उपलब्ध नहीं होता है। पहला क्वेश्चन एक और, अब इससे क्वेश्चन पूछेगा केसिन, अगर क्वेश्चन पूछा है कि किस प्रकार की प्रोटीन है, तो केसिन एक फास्फोप्रोटीन है, यानी casein is a phosphoprotein. Phosphoprotein का अर्थ क्या होता है? फास्फोप्रोटीन। फास्फो का मतलब फास्फोरस और प्रोटीन से मिलकर बना है। अब आप जानते होंगे फास्फोरस का वर्क क्या होता है, यह हड्डी का निर्माण करने के साथ साथ हड्डी को मजबूत करने का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा दूध में केसिन प्रोटीन के अलावा कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? तो एल्ब्यूमिन और ग्लोब्यूमिन। तो कौन सी प्रोटीन पाई जाती है भैया? तो एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूमिन। अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा एल्ब्यूमिन प्रोटीन अन्य कहाँ जगह पाया जाता है, तो ये अंडे में पाई जाती है। तो ये क्वेश्चन और पुटअप किया जाएगा, एराइज होगा कि अंडे में पाई जाने वाली प्रोटीन का नाम क्या है भैया? तो एल्ब्यूमिन प्रोटीन है। अब अंडा कहाँ प्रयोग होता है भैया? शैम्पू में। क्यों प्रयोग होता है? क्योंकि अंडे में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? एल्ब्यूमिन। और एल्ब्यूमिन का कार्य क्या होता है? बाल को मजबूती यानी स्ट्रेंथ और शाइनिंग यानी चमकदार प्रदान करता है, यानी हेयर रूट जो होते हैं उसको मजबूत करता है, इसीलिए लोग लगाते भी हैं।
है ना, वो अंडे को ही सीधा लगा देते हैं कि सीधा सीधा एल्ब्यूमिन मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा दूध की शुद्धता, यानी अगर दूध में मिलावट की गई है, पानी की मिलावट जैसा भी, तो दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? तो लैक्टोमीटर नामक यंत्र से मापी जाती है। यंत्र यानी ये एक मशीन है, डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा दुग्ध में कौन सी वसा पाई जाती है? तो दुग्ध में पाई जाने वाली वसा का नाम क्या है? ट्राइग्लिसराइड है। यानी दुग्ध वसा में अगर क्वेश्चन आ गया ट्राइग्लिसराइड कितना परसेंट में पाया जाता है, तो 98% परसेंट पाया जाता है, यानी प्रतिशत पाया जाता है। यानी मिल्क फैट में ट्राइग्लिसराइड कितना परसेंटेज में होता है भैया? तो 98% में होता है। अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किस यंत्र द्वारा, अब इसे ट्राइग्लिसराइड है, ये वसा ही है, सबसे ज़्यादा यही पाया जाता है वसा के रूप में, तो किस डिवाइस या किस यंत्र द्वारा वसा दूध में वसा की मात्रा दूध में पता की जाती है, यानी दूध में कितना फैट यानी वसा है ये पता की जाती है, तो उस यंत्र का नाम है ब्यूटायरोमीटर है। तो उम्मीद करता हूँ ये टॉपिक्स पूरा समझ में आया होगा। मैं इसको रफ कर देता हूँ, आप ये नोट्स बनाते रहिएगा, बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है और इससे आपको नॉलेज भी बहुत मिलेगी। <clears throat> उम्मीद करता हूँ पूरा समझ में आ रहा होगा आपको। बहुत बच्चे कहें कि सर आप लाइव आइए, तो मैं बता देना चाहता हूँ लाइव में तो आ ही सकता हूँ, लेकिन मेरे पास रिसोर्स एक ही है, मोबाइल है, और जिससे जानते हैं नेटवर्क प्रॉब्लम, मैं इसी से सारी चीज़ करता हूँ, तो इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आप सबकी दुआ रहेगी जैसे भी, तो एक समय आएगा कि मैं लाइव भी आपको सामने मिलूँगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है आपके सामने कि दूध का मीठापन किसका भैया? दूध का, पहले बताता हूँ, एक चीज़ बताता हूँ, दूध का मीठापन मत कीजिए, दूध का पीलापन सुना होगा, गाय का दूध अधिकतर थोड़ा हल्का हल्का पीला होती है, तो क्वेश्चन पूछा जाएगा गाय का दूध का पीलापन या दूध का क्या भैया, दूध का पीलापन, दूध का पीलापन किसके कारण आता है? तो याद रखिए कोई भी अगर रंग आ रहा है, जैसे दूध का क्या है यहाँ पे पीलापन, यानी पीला है, दूध कैसा है, पीला है, तो ये किसके कारण आएगा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो दूध का पीलापन होता है भैया, देखिए दूध का पीलापन जो होता है वो एक वर्णक के कारण आता है। वर्णक का मतलब है अर्थात पिगमेंट। वर्णक से क्या तात्पर्य है, पिगमेंट बोलते हैं, यानी वर्णक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, पिगमेंट। तो किसी भी चीज में अगर पिगमेंट पाया जाता है तो वो क्या देता है, रंग। तो इसका कार्य ही होता है वर्णक का कि रंग प्रदान करना। क्या प्रदान करना भैया, रंग प्रदान, प्रदान मतलब देना, करना, मतलब टू गिव्स कलर। इसका कार्य क्या होता है भैया, तो रंग प्रदान करना होता है। अब कौन सा वर्णक पाया जाता है दूध में, ऐसा कौन सा वर्णक पाया जाता है जिससे कारण दूध का जो रंग है वो पीलापन होता है, अधिकतर गाय के दूध का हल्का पीलापन होता है। उस वर्णक का नाम है कैरोटीन। क्या नाम है भैया, कैरोटीन। तो किस वर्णक की उपस्थिति विष के कारण या किस पिगमेंट के प्रेजेंस के कारण दूध का, गाय के दूध का पीलापन होता है, सॉरी पीलापन होता है, तो किसके कारण? तो कैरोटीन के कारण। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। अब इसी से क्वेश्चन और आएगा, गाजर का निचला सतह देखा होगा आपने, जो भी चीज़ पीला अधिकतर होगा, अगर आपको नहीं फंस गए तो आप कैरोटीन पे लगाइएगा। तो आपने देखा होगा गाजर का, यहीं से एक क्वेश्चन और बता दे रहा हूँ, बहुत ही समझ में आने वाला है, बहुत नॉलेज मिलेगा। निचला सतह कैसा होता है भैया? वो भी कैसा होता है? पीला होता है। तो गाजर का निचला सतह पीला किस वर्ण के कारण होता है भैया? तो ये भी पीलापन किस वर्ण के कारण होता है? तो ये भी किसके कारण होता है? तो ये कैरो कैरोटीन के कारण होता है। तो गाजर का निचला सतह भी पीलापन किसके कारण होता है? कैरोटीन के कारण। गाय के दूध का पीलापन किसके कारण होता है? कैरोटीन के कारण। कैरोटीन क्या है? Is is a carotene is a pigment, यानी क्या है? वर्णक है। वर्णक का कार्य क्या होता है? रंग प्रदान करने, यानी टू गिव कलर। उम्मीद करता हूँ ये समझ में आ रहा होगा आपको। नेक्स्ट देखिए, पूछा है आपसे एक क्वेश्चन और प्यारा सा क्वेश्चन ये बनेगा। हाँ, अभी जैसे मैंने बताया था दूध का मीठापन, क्या भैया? दूध का क्या मीठापन। तो आप जानते होंगे मीठापन जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ किसके कारण आता है भैया? वो किसके कारण पॉसिबल होता है? शर्करा। तो शर्करा का मतलब ही होता है मीठा। शर्करा का अर्थ ही क्या है? शर्करा का होता ही क्या है? नेचर ही क्या होता है? मीठा होता है, स्वीट होता है। अब यहाँ पे समझिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, दूध का मीठापन किस शर्करा के कारण होता है? तो शर्करा का नाम सबको पता होगा, लैक्टोज। कौन सी शर्करा होती है भैया? लैक्टोज शर्करा होती है। तो दूध का जो मीठापन होता है किस शर्करा के कारण होती है? लैक्टोज के कारण होती है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और में मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ पे लगा लीजिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने, ये हमेशा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, जो आप जानते होंगे। दूध से दही का निर्माण किसका भैया? दूध से किसका निर्माण? दही का निर्माण किस जीवाणु द्वारा होता है? अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा दूध से दही का निर्माण किस जीवाणु, जीवाणु को क्या बोलते हैं भैया? बैक्टीरिया, जिसे हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते, मतलब सीधे अपने आंखों से हम नहीं देख सकते हैं। We can't see with our open eyes, with the help of microscope we can see. मतलब हम माइक्रोस्कोप स्कोप यानी सूक्ष्मदर्शी की सहायता से ही इसे हम देख सकते हैं। तो दूध से दही का निर्माण किस जीवाणु के कारण होता है भैया? दूध से दही का निर्माण एक बैक्टीरिया पाया जाता है, जिसका पूरा नाम मैं बता देता हूँ आपको, बुक्स में वगैरह नहीं पूरा डिस्क्राइब होता है। जिसका पूरा नाम क्या है? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। क्या नाम है भैया? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस, टा है भैया। तो देखिएगा, तो अगर क्वेश्चन पूछेगा दूध दूध से दही का निर्माण किस जीवाणु किस जीवाणु जीवाणु का मतलब किस बैक्टीरिया के कारण होता है, तो उस बैक्टीरिया का नाम क्या है? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। तो दूध से दही का निर्माण, दूध से दही का निर्माण किस जीवाणु के द्वारा होता है भैया? तो लैक्टोबैसिलस लैक्टिस के द्वारा होता है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अब इतना समझ में आया होगा। अब यानी दूध में अगर क्वेश्चन पूछेगा कौन सा जीवाणु उपस्थित होता है, कौन सा बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है, तो लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, अब ये क्या करता है, इसका कार्य क्या होता है? देखिए दूध से दही कैसे बनता है, अब प्रक्रिया समझ लीजिएगा। दूध से दही का बनने की प्रक्रिया, इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? प्रोसेस। अब आप पता ही है दूध से दही का निर्माण किसके द्वारा होता है, किस जीवाणु द्वारा होता है, किस जीवाणु द्वारा? तो लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। यानी दूध में सीधी सी बात है कौन सा बैक्टीरिया प्रेजेंट है, तो लैक्टोबैसिलस लैक्टिस है। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अभी जमाने के प्रक्रिया कैसी होती है, प्रोसेस में समझा दे रहा हूँ। अब ये लैक्टोबैसिलस लैक्टिस क्या करता है, दूध में अभी बताया था दूध का मीठापन किस किस शर्करा के कारण होता है, लैक्टोज। तो यानी आपको दही बनाना है तो अब देखिए लैक्टोज को खत्म करना होगा। अब क्वेश्चन पूछा जाता है ये क्या, इसका काम क्या है, दूध दूध से दही का निर्माण करता है, कौन सा जीवाणु? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। अब इसका पहला कार्य क्या है, ये लैक्टोज पे कार्य करना शुरू कर देता है। अब ये लैक्टोज को चेंज कर देता है, लैक्टोज को परिवर्तित कर देता है। परिवर्तित मतलब लैक्टोज को बदल देता है। अब भैया पूछा है किसमें बदल देता है, किसमें बदल देता है, परिवर्तित कर देता है। तो अगर बात की जाए कि ये किसमें चेंज कर देता है, तो ये लैक्टिक अम्ल में चेंज कर देता है। तो इससे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि दूध में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है, कई बार क्वेश्चन में आया भी है। तो दूध में पाया जाने वाला अम्ल का नाम क्या है, अगर क्वेश्चन आएगा तो दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है भैया, तो दूध में पाया जाने वाला अम्ल का नाम क्या है, लैक्टिक अम्ल। कौन सा अम्ल है भैया, लैक्टिक अम्ल यानी लैक्टिक एसिड। अब क्या दूध से दही का निर्माण किस जीवाणु द्वारा होता है, लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। अब इसका प्रक्रिया मैं बता रहा हूँ, बता रहा था आपको। अब ये लैक्टोबैसिलस लैक्टिस का काम क्या है, ये लैक्टोज को किसको भैया, लैक्टोज को क्या कर देता है, परिवर्तित कर देता है किसमें, लैक्टिक एसिड में परिवर्तित करता है। अब ये क्या करता है, अब ये कंबाइंड हो जाता है यानी प्लस। अब ये किसके साथ कंबाइंड, यानी यह कंबाइंड का मतलब प्लस हो जाएगा, जुड़ जाएगा तभी तो कंबाइंड होगा। अब ये किसके साथ कंबाइंड हो जाता है भैया, तो ये आप जानते हैं, अभी बता रहा था दूध का रंग सफ़ेद, दूध का रंग भैया सफ़ेद किसके कारण होता है, रंग सफ़ेद किसके कारण होता है, अभी बता रहा है, बताया था मैंने, तो केसीन प्रोटीन के कारण होता है। तो दूध का रंग सफ़ेद किसके कारण होता है भैया, केसीन प्रोटीन के कारण। अब ये क्या करता है देखिएगा ध्यान से, अब ये लैक्टिक एसिड जो होता है केसीन के साथ क्रिया कर लेता है। किसके साथ क्रिया कर लेता है भैया, केसीन के साथ ये क्या कर लेता है, क्रिया कर लेता है। अब लैक्टिक अम्ल का केसीन के साथ क्रिया कर लेने से अब ये किसमें चेंज, फाइनली किसमें चेंज हो चुका है भैया, तो ये फाइनली अब दही में चेंज हो चुका है। किसमें चेंज हो चुका है भैया? तो दही में चेंज हो गया। तो मुख्य शुरुआत किसने की? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस ने। ये क्या है प्रकार का जीवाणु है। तो इसीलिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि दूध से दही का निर्माण किस प्रक्रिया द्वारा होता है? तो ये जीवाणु द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? जीवाणु द्वारा। उसका नाम क्या है? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। ये क्या करता है? दूध में पाई जाती है पहले से शर्करा शुगर पाई जाती है, उस शुगर का नाम क्या है? Lactose sugar. ये लैक्टोज शुगर को चेंज कर देता है, यानी परिवर्तित कर देता है किसमें? लैक्टिक अम्ल में। तो एक क्वेश्चन और पूछेगा, दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल। लैक्टिक अम्ल कौन चेंज करता है? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस लैक्टिक्स नामक जीवाणु। किससे किससे चेंज करता है? लैक्टोज को लैक्टिक अम्ल में। अब लैक्टिक अम्ल क्या करता है? लैक्टिक अम्ल किससे कंबाइंड हो जाता है? दूध में एक आल्सो एक प्रोटीन पाई जाती है पहले से, जिसके कारण दूध का रंग क्या होता है? सफ़ेद होता है, केसीन। तो लैक्टिक अम्ल किससे जुड़ जाता है? केसीन प्रोटीन से जुड़ जाता है, जिसके कारण दही का निर्माण हो जाता है। ये पूरी प्रक्रिया होती है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है आपसे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप। <clears throat> ये अगर क्वेश्चन पूछा है, इससे दो क्वेश्चन यहाँ से निकल रहे हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से। पहला क्वेश्चन क्या है? अगर मान लीजिए दूध में जो जीवाणु है, ये जीवाणु तो अच्छा है, लेकिन और जानते हैं दूध में सबसे ज़्यादा माइक माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन से ऑर्गेनिज्म भी है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म मतलब सूक्ष्म जीव क्या करते हैं? बहुत तेज़ी से रैपिडली रैपिडली ग्रोथ करते हैं। रैपिडली ग्रोथ मतलब बहुत तेज़ी से क्या करते हैं? ग्रोथ करते हैं। ग्रोथ मतलब वृद्धि। और इसमें कुछ लाभदायक होते हैं और बहुत से क्या होते हैं? हानिकारक भी होते हैं। अब इनको अगर इस जीवाणु को निष्क्रिय करना है तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में प्यारा सा कि दूध में उपस्थित जीवाणु को नष्ट करने के लिए कितनी डिग्री सेल्सियस अनिवार्य होना चाहिए? तो अगर 10 डिग्री सेल्सियस से कम कर दिया है, 10 डिग्री सेल्सियस कम कर दिया है, तो दूध में उपस्थित उपस्थित मतलब प्रेजेंट है, क्या प्रेजेंट है भैया? जीवाणु क्या हो जाएंगे भैया? नष्ट हो जाएंगे। तो दूध में उपस्थित जीवाणु को नष्ट करने के लिए कितनी डिग्री सेल्सियस की आवश्यकता होगी? 10 डिग्री सेल्सियस यानी या फिर 10 डिग्री सेल्सियस से भी कम। तो उम्मीद करता हूँ इससे क्या होगा, जीवाणु क्या हो जाएंगे, निष्क्रिय भी हो सकते हैं, निष्क्रिय भी हो जाएंगे और क्या हो जाएंगे, या फिर नष्ट हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ इतना समझ में आ रहा होगा आपको, ये इतना समझ में आया होगा आपको। अब ऐसे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, क्या हो जा पूछा जाता है, हाँ देखिएगा ध्यान से। अब कहते हैं जो माता जो स्तनपान कराती है, माता जो स्तनपान कराती है यानी स्तनपान करने से जो माता का जो दूध होता है उस वो क्या कर, जानते होंगे, शुरुआत में कहते हैं कि माता का दूध सबसे ज़्यादा अनिवार्य है। ये जो गाय के दूध है, भैंस के या जिस जिसके भी दूध है, उससे भी ज़्यादा अनिवार्य किसका दूध होता है भैया? माता का दूध। यानी माता जब स्तनपान कराती है जो उसका दूध होता है ये बहुत अनिवार्य होता है, क्योंकि इसमें कुछ एसेंशियल थिंग सब्सटेंस पाए जाते हैं। वो क्या पाए जाते हैं? आवश्यक पदार्थ पाए जाते हैं। इस, उसका नाम क्या है? जो वो जो दूध में एक जो पाया जाता है वो क्या प्रोवाइड करता है? प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। तो दूध, माता के दूध में वह कौन सा पदार्थ है जो प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है? किसकी भैया? शिशु की। किसकी भैया? शिशु की। तो उस पदार्थ का नाम है, उस पदार्थ का नाम है कोलेस्ट्रम। क्या नाम है भैया? कोलेस्ट्रम। कोलेस्ट्रम। तो माता के दूध में वह कौन सा पदार्थ पाया जाता है जो शिशुओं के प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि यानी बढ़ाता है? प्रतिरोधक क्षमता मतलब प्रतिरोधक क्षमता का अर्थ समझिएगा। प्रति का मतलब देखिएगा रोध, रोध का मतलब समझिएगा रोग, रोध का अर्थ होता है रोग, रोध का अर्थ क्या होता है? रोग। तो रोग के प्रति लड़ने की क्षमता को प्रतिरोधक क्षमता कहते हैं। तो माता के दूध में वह कौन सा पदार्थ उपस्थित होता है जो शिशुओं में प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि यानी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है? यानी रोध, रोध मतलब रोग के प्रति लड़ने की क्षमता, मतलब फाइट करता है कि वो कोई बीमारी उनको छू ना पाए, बीमारी से उनको बचाता है। तो कौन सा पदार्थ होता है भैया? तो दूध में एक उपस्थित होता है, माता के दूध में कोलेस्ट्रम। इसीलिए माता का दूध पहला अनिवार्य माना गया है। इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। अब यहाँ पे एक लास्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट एक और क्वेश्चन है, यहाँ पे मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ। अब क्वेश्चन पूछा जाता है एक अमाशय में, अमाशय यानी हमारे अमाशय मतलब हमारे स्टमक में, पेट तो बोलते नहीं भैया, पेट तो हम खाने के पर्पज से ऐसे ही बोल देते हैं, लेकिन बायोलॉजी में स्टमक यानी अमाशय बोला जाता है। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमाशय में वह कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है भैया? क्या मैंने पूछा है, अमाशय में वह कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है जो क्या करता है, ये ये एंजाइम क्या करता है, जो दूध से दही बनाने में, दही बनाने में क्या करता है, मदद करता है। तो वह अमाशय में अगर क्वेश्चन पूछा है, क्वेश्चन ये पूछा है कि अमाशय में वह कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है जो दूध को दही बनाने में मदद करता है, तो उस एंजाइम का नाम है रेनिन एंजाइम। क्या नाम है भैया? Rennin enzyme. अगर क्वेश्चन पूछेगा रेनिन एंजाइम कहाँ पाया जाता है, तो रेनिन एंजाइम कहाँ पाया जाता है भैया? तो अमाशय में पाया जाता है। तो ये अमाशय में रेनिन एंजाइम उपस्थित होता है और यह एंजाइम दूध को दही में बनाने में मदद करता है। तो उम्मीद करता हूँ ये टॉपिक पूरा ये समझ में आया होगा। यहाँ पे मैंने जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे मैंने यहाँ पे कवर कर दिया आपका, और इससे बाहरी क्वेश्चन जो भी और बनेंगे मैं पार्ट सेकंड भी लाने वाला हूँ। इसमें और भी ऊपर लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पुटअप किए जाते हैं, और ये पार्ट फर्स्ट है। मैंने जितने इंपॉर्टेंट थे आपको यहाँ पे उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा और नॉलेज भी मिला होगा, पूरा आपको समझ में आया होगा। दूध का पीएच मान कितना होता है, छः होता है, सात से अगर कम हो तो वो क्या होगा, उसकी प्रकृति कैसी होगी, अम्लीय होगी। क्वेश्चन पूछा दूध का पीलापन किसके कारण होता है, तो कोई चीज़ का कलर किसके कारण आता है, तो पिगमेंट के कारण आता है, अर्थात यानी पिगमेंट का अर्थ होता है वर्ण के कारण आता है। ये वर्ण का कार्य क्या है, रंग प्रदान करने होता है। अगर क्वेश्चन पूछा है उस वर्णक का नाम क्या है, पिगमेंट का नाम, तो कैरोटीन। तो इस कैरोटीन के कारण ही दूध का जो रंग रंग होता है वो क्या होता है, पीलापन होता है, स्पेशली गाय का। और क्वेश्चन पूछा है गाय का निचला सतह आपने देखा होगा, सबसे निचला सतह जो होता है पीलापन होता है, वो भी किसके कारण होता है, तो वो भी कैरोटीन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध का मीठापन किसके कारण होता है, तो एक शर्करा पाई जाती है, उस शर्करा का नाम क्या है भैया, लैक्टोज शर्करा है, जिसके कारण दूध का क्या होता है, दूध में हल्का मीठापन होता है। अब क्वेश्चन पूछेगा दूध से दही का निर्माण किसके कारण होता है, तो उस जीवाणु के कारण होता है। उस जीवाणु का नाम क्या है, लैक्टोबैसिलस लैक्टिस नाम है। ये क्या है जीवाणु, मतलब बैक्टीरिया, जिसे हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं, सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा जा सकता है। अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये दूध से दही का निर्माण है, इसकी प्रक्रिया कैसी है, तो क्वेश्चन पूछा जाएगा लैक्टोबैसिलस लैक्टिस तो उपस्थित है, ये क्या करेगा, दूध में पहले से उपस्थित है एक शर्करा जो दूध का मीठापन कर रही है, दूध का क्या कर रही है मीठापन, उस शर्करा का नाम देखिए रहेंगे लैक्टोज। ये क्या करता है, लैक्टोज से क्रिया करता है, लैक्टोज को किसमें परिवर्तित यानी चेंज कर देता है, लैक्टिक अम्ल में चेंज कर देता है। इसे एक क्वेश्चन और बनेगा, दूध में पाया जाने वाला अम्ल क्या है, कई बार पूछा गया है, आपने देखा भी होगा, लैक्टिक अम्ल है। अब क्या करता है ये लैक्टिक अम्ल किससे कंबाइंड हो जाता है भैया, किससे जुड़ जाता है, तो दूध में बताया था मैंने कि दूध में केसीन प्रोटीन पाया जाता है जो दूध का रंग सफ़ेद करता है, तो लैक्टिक अम्ल केसीन से क्रिया करता है और फाइनली क्या बन जाता है भैया, दही बन जाता है। अब इससे नॉलेज आपको बहुत मिला होगा। अब क्वेश्चन पूछा गया अगर दूध के जीवाणु को निष्क्रिय अर्थात नष्ट करना है तो कितने डिग्री सेल्सियस या कितने डिग्री सेल्सियस से कम में ले जाएं कि ये दूध में उपस्थित जीवाणु नष्ट हो जाए या निष्क्रिय हो जाए, तो टेन डिग्री सेल्सियस से कम, इसीलिए हम फ्रिज में रखते हैं। ये समझ में आया होगा। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा इससे दूध में उपस्थित जीवाणु क्या होते हैं भैया, नष्ट हो जाते हैं। अब क्वेश्चन पूछेगा माता जो स्तनपान कराती है उसमें उस माता के जो दूध में जो प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है, प्रतिरोधक क्षमता मतलब रोध का मतलब होता है रोग, रोग के प्रति लड़ने की क्षमता को बोलते हैं प्रतिरोधक क्षमता, यानी इम्यून पावर बोलते हैं। तो पूछेगा माता के स्तनपान जब कराती है जो उसमें दूध में उपस्थित प्रतिरोध कौन सा पदार्थ पाया जाता है जो शिशु यानी बच्चों की प्रतिरोधक प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, उसका नाम क्या है, कोलेस्ट्रम, कोलेस्ट्रम पाया जाता है। इसीलिए अनिवार्य कहते हैं माता का स्तन दूध स्तनपान जब कराते हैं वो दूध अनिवार्य माना गया। अब एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, वह कौन सा अमाशय में वो कौन सा एंजाइम है, कौन सा एंजाइम है जो दूध को दही बनाने में मदद करता है? तो अमाशय में कौन सा एंजाइम पाया जाता है भैया? रेनिन एंजाइम पाया जाता है जो दूध से दही बनाने में मदद करता है। और पूछा गया रेनिन एंजाइम कहाँ पाया जाता है? तो अमाशय में पाया जाता है। अब क्वेश्चन भैया दूध से दही का बनना, ये भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे भूल रहा था। दूध से दही का बनना ये कैसा परिवर्तन है भैया? तो दूध से दही का बनना एक रासायनिक परिवर्तन है भैया। दूध से दही का बनना कैसा परिवर्तन है भैया? तो दूध से दही का बनना एक रासायनिक परिवर्तन यानी केमिकल कन्वर्जन है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। रासायनिक परिवर्तन वह परिवर्तन होता है जो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर, यानी दूध से किसमें गया, एक माध्यम क्या था दूध था, और दूसरे माध्यम में यानी क्या था दही। तो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर अर्थात दूध से दही में जाने पर वह दही से मतलब फिर उस अवस्था से पुनः प्रारंभिक अवस्था, यानी दही से फिर दूध बनना, तो क्या दही से दूध बन पाएगा? नहीं बन पाएगा। दूध से दही तो बन जाएगा, यानी प्रारंभिक से द्वितीयक अवस्था में पहुंच जाने पर पुनः प्रारंभिक अवस्था में ना जा पाए, यानी दही से दूध नहीं बन पाएगा, वो परिवर्तन कैसा परिवर्तन कहलाता है? तो रासायनिक परिवर्तन। तो दूध से दही का बनना कैसा परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन है, यानी केमिकल कन्वर्जन है। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। प्लीज़ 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 चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करना तो ना भूलिए। Thank you, thank you so much.